नमस्ते बच्चों जेसीईआरटी के डीजी स्कूल में आपका स्वागत है। बच्चों, अभी हम दूसरी कक्षा की एक कविता सुनाने जा रहे हैं, जिसका नाम है रसोई में भगदड़। बच्चों, रसोई मतलब क्या? रसोई मतलब जहाँ माँ बनाती है आपके लिए अच्छा अच्छा खाना। यानी कि जिस रूम में खाना पकता है उसे हम कहते हैं, क्या कहते हैं?
किचन।
किचन कहते हैं या रसोई कहते हैं। तो इसी रसोई में हो गई भगदड़। अब कैसे भगदड़ हुई, जरा हम देखें तो। बच्चों, यहाँ एक बिल्ली नजर आ रही है। नजर आ रही है नहीं? बिल्ली नजर आ रही है? बिल्ली नजर आ रही है?
आ रही है।
आ रही है। अब हम देखते हैं कविता को। दबे पांव से बिल्ली आई, दबे पांव से बिल्ली आई, लगी चाटने दूध मलाई। बच्चों, बिल्ली को दूध मलाई अच्छी लगती है या नहीं?
अच्छी लगे
है लगती है।
लगती है। इसीलिए बिल्ली रसोई घर में आई और लगी चाटने
दूध मलाई।
क्या?
दूध मलाई।
अच्छा बच्चों, गरम लगा तो प्लेट गिराई। बच्चों, गरम लगा तो
प्लेट गिराई।
प्लेट गिराई। अब प्लेट को तो गिरना ही था बच्चों। प्लेट को क्यों गिरना था? क्योंकि बिल्ली ने गिरा दिया है ना। तो चलिए इस कविता को अब हम ध्यान से पढ़ते हैं। दबे पांव से बिल्ली आई, लगे चाटने दूध मलाई, गरम लगा तो प्लेट गिराई। दबे पांव से बिल्ली आई, लगी चाटने दूध मलाई, गरम लगा तो प्लेट गिराई। बच्चों, यहाँ तस्वीर देख रहे हैं ना, यहाँ बिल्ली रसोई घर में घुस गई है और दूध चाटते समय वो पतीला गिर जाता है, उसका ढक्कन गिर जाता है, है ना। और ग, और वो क्यों गिरता है बच्चों? गरम लगने के कारण, गरम लगने के कारण।
कारण।
आगे बढ़ते हैं बच्चों। पटके बर्तन धूम मचाई, पटके बर्तन धूम मचाई। अच्छा, तो आगे क्या हुआ बच्चों? यहाँ ये कुत्ता है।
कुत्ता है।
कुत्ते ने जो आहट पाई, भौं भौं कर आवाज लगाई। बच्चों, कुत्ते ने जब आहट पाली तो क्या हुआ बच्चों? क्या हुआ?
बच्चों अच्छा कुत्ता भौंकना शुरू किया ना बच्चों? ओहो, चलिए बच्चों आगे देखते हैं। पटके बर्तन धूम मचाई, कुत्ते ने जो आहट पाई, भौं भौं कर आवाज लगाई। वाह वाह, ये तो कुत्ता बहुत भयानक है ना बच्चों, है या नहीं है?
है।
चलिए, कुत्ते ने जो आहट पाई, कुत्ते ने जो आहट पाई, भौं भौं कर आवाज लगाई। बच्चों आवाज जब लगाई होगी तो बिल्ली दौड़ के भागी होगी या नहीं?
भागी होगी।
भागी होगी।
भागी होगी? भाग गई होगी?
भागी होगी।
हैं?
भाग गई होगी।
बिल्कुल भागी होगी। और उसी समय बच्चों मुन्नी भी आ जाती है। ये देखिए चित्र में मुन्नी, मुन्नी झट से दौड़ी आई, अरे यह कैसी हो गई गड़बड़, रसोई में मच गई भगदड़, सारे बर्तन करते भड़बड़, सारे बर्तन करते भड़बड़। ठीक है बच्चों, चलिए एक बार फिर से पढ़ लेते हैं। मुन्नी झट से दौड़ी आई, अरे एक ऐसी हो गई गड़बड़, रसोई में मच गई भगदड़, सारे बर्तन करते भड़बड़। तो चलिए बच्चों एक बार खूब अच्छी तरह से इस कविता को हम लोग पढ़ लेते हैं शुरू से। और बच्चों इसे आप लोगों को क्या करना है? याद करना है।
याद करना है।
क्या करना है?
याद करना है याद करना है।
याद करना है?
याद करना है।
याद?
याद करना है।
बिल्कुल याद करना है। सभी बच्चों को इसे याद कर लेना है। ये कविता अच्छी है या नहीं है बच्चों?
बहुत अच्छी है।
अच्छा, इस कविता में राइमिंग है या नहीं है बच्चों?
है।
है, इसमें बहुत राइमिंग है और ये सुनने में भी अच्छा लगता है, है ना बच्चों?
बहुत है।
चलिए, कविता का क्या नाम है? रसोई में भगदड़, यानी कि उछल कूद हंगामा, उछल कूद हंगामा।
भगदड़। हंगामा।
तो चलिए फिर से पढ़ लेते हैं हम लोग। दबे पांव से बिल्ली आई, लगी चाटने दूध मलाई, गरम लगा तो प्लेट गिराई। दबे पांव से बिल्ली आई, लगी चाटने दूध मलाई, गरम लगा तो प्लेट गिराई। पटके बर्तन धूम मचाई, कुत्ते ने जो आहट पाई। पटके बर्तन धूम मचाई, कुत्ते ने जो आहट पाई, भौं भौं कर आवाज लगाई। मुन्नी झट से दौड़ी आई, अरे ये कैसी हो गई गड़बड़, रसोई में मच गई भगदड़, सारे बर्तन करते भड़भड़।
तो बच्चों, आपकी ये कविता हो गई समाप्त। ये सिर्फ छोटी सी कविता है ना, इतनी छोटी सी कविता, ये तो कुल कितने लाइन की है आप देख लीजिए ना, तीन तीन छः और चार दस लाइन की कविता है, है ना। दस पंक्तियों की कविता है। कविता का नाम रसोई में भगदड़। और आप लोग इसे याद कर लेंगे ना?
हाँ।
करेंगे बिल्कुल बिल्कुल।
बिल्कुल।
और फिर उसके बाद हम लोग एक और वीडियो बनाएंगे, उसमें हम लोग इसमें प्रश्न उत्तरों को शामिल करेंगे और सभी बच्चे प्रश्न उत्तर को भी बनाएंगे।
गे।
ठीक है बच्चों, इसी के साथ मैं इस वीडियो को यहीं पे समाप्त करता हूँ। जय हिंद बच्चों।